आजमगढ़ के उपचुनाव में समाजवादी पार्टी का चेहरा कौन होगा, इस मसले पर बैठक करने के लिए आज यहां अखिलेश यादव ने सभी दसों विधायक को बुलाया था। आजमगढ़ के सभी दसों विधायक यहां पर पहुंचे, लेकिन अखिलेश यादव किसी वजह से बैठक में नहीं आ पाए। हालांकि उन्होंने फोन पर बात की। संग्राम सिंह यादव ने जब अखिलेश यादव को मोबाइल पर कॉल की तो उन्होंने स्पीकर फोन पे सभी विधायकों से बात की और ये कहा कि आजमगढ़ उनका घर है, वहां के लोग उनके परिवार के सदस्य हैं, इसलिए किसी भी तरह से वो आजमगढ़ के लोगों का साथ नहीं छोड़ेंगे और कोई ना कोई कैंडिडेट जल्द वहां से नाम की घोषणा की जाएगी। लेकिन ये कैंडिडेट डिंपल यादव होंगी या कोई और, इस पर अभी रहस्य बना हुआ है, क्योंकि आजमगढ़ के लोगों की भी मांग है कि अगर अखिलेश यादव ने वहां से सीट छोड़ी है तो उनके परिवार का ही कोई सदस्य होना चाहिए। डिंपल यादव के नाम पे मुहर लग सकती है। आज आजमगढ़ के दसों विधायक मौजूद थे। आजमगढ़ से जो पूर्व कैबिनेट मंत्री रहे राम आसरे, वो भी मौजूद थे। इसके अलावा जो पूर्व मंत्री रहे, पूर्व विधायक, वो भी मौजूद थे। बैठक की अध्यक्षता नरेश पटेल ने की, जो प्रदेश अध्यक्ष है समाजवादी पार्टी के, और ये बैठक कल संभावित है, यानी आज आपस में जो चर्चा हुई है उसमें कोई तरह की सहमति नहीं बन सकी, लेकिन ये कहा जा रहा है कि कल एक बार फिर से बैठक होगी जिसमें अखिलेश यादव उपस्थित होंगे और पार्टी का चेहरा कौन होगा, उपचुनाव में पार्टी किसे मैदान में उतारेगी, इस पर मोहर लगेगी। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।